जय मां डाटकाली भक्तों। आज का जो वीडियो है टॉपिक से आप समझ गए होंगे, बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है किसी के लिए बहुत पर्सनल टॉपिक हो, पर बहुत काम का टॉपिक है, बहुत ज़रूरी टॉपिक है। आए दिन मेरे पास ऐसी शिकायतें, ऐसे सवाल आते रहते हैं कि गुरुजी हमने सपने में ये देखा, हमने सपने में वो देखा, सपने में ऐसी ऐसी चीज़ें देखी जो हम देखना भी नहीं चाहते। टैगलाइन से समझ चुके होंगे कि स्वप्न शास्त्र में आज जो मैं बताने जा रहा हूँ, किसी भी आप पराये मर्द को या स्त्री को अपने साथ सपने में शारीरिक संबंध बनाते हुए देखते हो, क्या आपके लिए ये सही है या गलत है, या ऐसा सपने में आना क्या दर्शाता है और क्या बताता है स्वप्न शास्त्र, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। सभी लोगों को मैं बता दूं कि ये कोई ऐसी सोचने वाली बात नहीं है, सपना है, सबके साथ ऐसे वाक्य होते हैं। परंतु मैं आपको बता दूं कि हर सपने का अपना अपना एक वाक्य होता है, अपना अपना एक मतलब होता है, अपना अपना एक अर्थ होता है, जिसे समझना बहुत जरूरी कि आगे आने वाली लाइफ में ये क्या इंडिकेशन दे रहा है, क्या संकेत बता रहा है और किस चीज के लिए सचेत कर रहा है और किस चीज की खुशखबरी ला रहा है। सभी चीजों का ध्यान और मद्देनजर रखते हुए शुभ और अशुभ सपनों का हमें हमेशा ध्यान रखना और उसका अर्थ जानना ही जानना चाहिए। आगे इस टॉपिक के बारे में अधिक जानकारी देने से पहले आप सभी भक्तों से निवेदन है, मेरा आप YouTube चैनल का नाम दिख रहे हैं नीचे ब्लैक होता हुआ Officialdevibhagwatishakti के नाम से, सेम इसी नाम से मेरे इंस्टाग्राम का प्रोफाइल है। आप लोग अगर चाहते हो मुझसे संपर्क करना, मुझसे बात करना, किसी भी परेशानी, किसी भी समस्या का समाधान के बारे में आप जानना चाहते हो, या आप शादी ब्याह, कर्जा उधारी, रुका हुआ धन, फंसा हुआ पैसा, कष्ट कलेश, वशीकरण से रिलेटेड प्रॉब्लम, काला जादू से रिलेटेड प्रॉब्लम, तंत्र विद्या से रिलेटेड प्रॉब्लम, किसी ने गंदी क्रिया कर दी, कोई गंदी चीज आपके ऊपर छोड़ दी, इन सभी चीजों से रिलेटेड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन चाहिए, कुंडली मुझसे बनवा के उसकी महादशा दोष के बारे में जानकारी चाहिए, कोई भी पूजा हवन, पितृदोष, मंगल दोष, राहु केतु दोष, वास्तु दोष, काल दोषों का निवारण चाहिए, आप मुझसे क्रिया करवाना चाहते हो या कोई भी सॉल्यूशन चाहते हो, आपने क्या करना है, अपॉइंटमेंट लिख के मैसेज करना है मुझे, और अपॉइंटमेंट लिखने के बाद आपको एक छोटी सी अमाउंट पे करनी है। अमाउंट पे करने के बाद आपको एक टाइम दिया जाएगा, उस निर्धारित समय पे इंस्टा कॉल के माध्यम से आपसे बात करी जाएगी, जो भी प्रॉब्लम होगी डिस्कस करके 101% आपको सॉल्यूशन दिया जाएगा। अब जल्दी से टॉपिक में आ जाते हैं। जैसा मैंने बताया कि सोते समय कई लोगों को अजीबोगरीब सपने दिखाई देते हैं, जिनमें से एक है शारीरिक संबंध से जुड़े स्वप्न। सपने में खुद को पार्टनर संग शारीरिक संबंध बनाते हुए देखना आम बात नहीं है, ध्यान रहे, आम बात नहीं है, क्योंकि इनका व्यक्ति के जीवन से या जीवन पर गहरा प्रभाव पड़ता है।
कुछ-कुछ परिस्थिति में शारीरिक संबंध से या शारीरिक संबंध के सपने शुभ संकेत देते हैं। वहीं कई बार ऐसे सपने किसी अनहोनी घटना की तरफ भी इशारा करते हैं। हालाँकि स्वप्न शास्त्र में इन सभी सपनों के शुभ और अशुभ दोनों तरह के मतलब के बारे में बताया गया है। और अगर आप विस्तार से जानना चाहते हैं कि शारीरिक संबंध से जुड़े विभिन्न सपनों के संकेतों के बारे में, तो आइए विस्तार से जानते हैं। आप लोगों से निवेदन है वीडियो को पूरा सुनिए, समझिए, क्योंकि मैंने बोला है कई सपने हैं जो शारीरिक संबंध बनाते हुए देखते हो आप, पर वो परिस्थिति के अनुसार बहुत शुभ संकेत भी हो सकते हैं। वहीं शारीरिक संबंध बनाते हुए खुद को देखते हुए हम, तो कई बार ये अशुभ संकेत भी हो सकते हैं। वो कैसे, आइए विस्तार से जानते हैं। अब जब बात करते हैं जीवन साथी के साथ संबंध बनाना, सपने में आप अपने पार्टनर के साथ जिसको आप प्यार करते हैं या आपकी शादी हो गई है, आपका फियांसे है या आपका पति है जिसके आप शादी में बंधन में बंध चुके हैं या बंधने वाले, उसके साथ आपने अगर स्वप्न देखा है जिसमें आप फिजिकल इंटीमेसी कर रहे हो या शारीरिक संबंध बना रहे हो या अपने पार्टनर के साथ एक बिस्तर शेयर कर रहे हो, तो स्वप्न शास्त्र के अनुसार शादीशुदा लोग सपने में खुद को पार्टनर संग संबंध बनाते हुए अगर कभी भी देखें तो ये जो संकेत है ये आपके वैवाहिक जीवन में खुशियों का आगमन होगा। शारीरिक और इमोशनल दोनों तरह से आपका रिश्ता जो है ना वो मजबूत होगा। लव लाइफ में प्यार बढ़ेगा, रोमांस बढ़ेगा और साथ ही साथ आपको जीवन साथी के साथ रोमांटिक पल व्यतीत करने का मौका भी मिलेगा। हुई ना अच्छा शुभ संकेत हुआ ना? तो ये है जब आप अपनी ही पार्टनर के साथ, जिसके साथ आप रियल लाइफ में भी खुश हैं, तो स्वप्न में भी अगर आप उसके साथ इंटीमेसी करते हैं, लव फिजिकल रिलेशनशिप बनाते हैं, शारीरिक संबंध बनाते हैं, तो ये आपको शुभ संकेत ही देगा। वहीं दूसरी ओर बात करते हैं अविवाहित लोगों संग संभोग करना अगर आप सपने में देख लें, यानी कि जो नॉन मैरिड पीपल है, यानी कि जिनकी शादी नहीं हुई है, अभी तक आपकी शादी नहीं हुई है और ना ही आप रिलेशनशिप में हैं, लेकिन आप सपने में खुद को किसी अनजान व्यक्ति के साथ संबंध बनाते हुए देखते हो, तो ये एक शुभ संकेत है। स्वप्न शास्त्र के अनुसार इस सपने का अर्थ है कि जल्द ही आपके जीवन में प्यार का आगमन हो सकता है। लंबे समय से अटके हुए कार्य धीरे-धीरे पूर्ण हो जाएँगे। यहाँ तक कि आपकी शादी भी तय हो सकती है। तो जिन लड़के लड़कियों को अगर ऐसी सिचुएशन है, आपका कोई लव रिलेशनशिप नहीं है, किसी के साथ आपको प्यार नहीं है, आपका जीवन में कुछ भी लव, फिजिकल इंटीमेसी या सेक्स संबंध किसी के साथ कुछ नहीं है, तो अगर आप सपने में किसी पराये इंसान के साथ जिसको आप जानते नहीं हो, जानते भी हो और आपने देख लिया, तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं आपकी लव लाइफ एक्टिव होने वाली है। आपकी जिंदगी में कोई पार्टनर आने वाला है या आपकी शादी होने वाली है, आपकी सगाई होने वाली है, लड़का लड़की किसी को भी खोज रहे हो तो वो आपको मिलने वाला है। तो एक तरीके से बहुत पॉजिटिव न्यूज आपके लिए साबित होगी। वहीं लव पार्टनर संग संबंध बनाना, यानी कि आपकी अगर आप अविवाहित लोगों में से हो और आपने सपने में यदि अपने ही पार्टनर के साथ शारीरिक संबंध बनाते हुए देख लिया है खुद को, तो इसे भी शुभ माना जाता है। इस सपने का अर्थ है कि जल्द ही आपकी शादी पक्की हो सकती है। आप दोनों के बीच प्यार बना रहेगा, रोमांस बढ़ेगा। तो जिन्हें भी लोगों को अगर ऐसा सपना आता है जिनके साथ उनका लव रिलेशनशिप चल रहा है, आपका मतलब प्यार का एंगल चल रहा है और आप चाहते हो उनके साथ जिंदगी बिताना और ऐसे इंसान के साथ आपने अपने को संभोग करते हुए देख लिया है, शारीरिक संबंध बनाते हुए देख लिया है, तो ये भी पॉजिटिव सपना है, घबराने वाली बात नहीं है। आपको ये कहीं ना कहीं आपका प्यार का जो डिसबैलेंस अगर बन रहा है तो वो बैलेंस हो जाएगा। अच्छी पॉजिटिविटी आपकी लाइफ में आएगी, प्यार को लेके, लव को लेके, लव लाइफ आपकी सुधर जाएगी। वहीं अगर आपने पुराने प्रेमी संग आपने खुद को संभोग करते हुए देखा है सपने में, तो सपने में यदि आप खुद को एक्स लवर के साथ संभोग करते हुए देखते हो ना, तो ये दर्शाता है कि आप अभी भी उन्हें भूल नहीं पाए हैं, आप उन्हें याद कर रहे हो और कहीं ना कहीं ये कनेक्टेड है दोनों ही पार्टनर से। हो सकता है उस समय पे आपके पार्टनर जो एक्स पार्टनर है, एक्स लवर हैं या जिनके साथ ब्रेकअप हो चुका है, वो आपको याद कर रहे हैं, मेमोराइज कर रहे हैं, आपका ध्यान कर रहे हैं और कहीं ना कहीं वो आपसे कनेक्ट होने की कोशिश कर रहे हैं। या फिर सेम चीज आप देख रहे हो तो कहीं ना कहीं आपके दिमाग में उनको लेके एक कनेक्टिविटी बनी है, कहीं ना कहीं आप उनको अप्रोच करना चाहते हो। तो ये दोनों ही तरफ से विन विन सिचुएशन है। तो कहीं ना कहीं जो आपके एक्स पार्टनर हैं उनकी कनेक्टिविटी आपके साथ बनी हुई है आपकी मेमोरीज में, आपके दिमाग में। तो वो कहीं ना कहीं आपको कुछ टाइम, हर एक टाइम में, कभी छह महीने, साल भर में एक बार आपके पार्टनर, एक्स पार्टनर के साथ आपको संभोग करते हुए या फिजिकल इंटीमेसी होते हुए आप सपने में देख सकते हो। तो ये भी एक कनेक्शन है, ठीक है। अब आ जाते हैं मेन टॉपिक में। जब आप कोई भी पराये मर्द या स्त्री संग संबंध बनाते हुए अपने को देख लेते हो, संभोग करते हुए देख लेते हो, स्वप्न शास्त्र के अनुसार सपने में यदि शादीशुदा व्यक्ति खुद को पराये मर्द या स्त्री के साथ संभोग करते हुए देख लेते हैं ना, तो इसे अशुभ संकेत माना जाता है। ध्यान रहे, ये अशुभ संकेत है। इस सपने का अर्थ है कि आप अपनी लव लाइफ में खुश नहीं हो, कहीं ना कहीं आप किसी अन्य व्यक्ति की तरफ आकर्षित हो रहे हो।
ऐसे में ज़रूरी है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा समय अपने पार्टनर के साथ व्यतीत करें और उन्हें समझने का प्रयास करें। तो जिन भी लोगों के साथ अगर ऐसी हो, ऐसी सिचुएशन आ गई है कि आपके पास पार्टनर है, लव है, फिर भी आप दूसरे आदमियों के साथ सपने में खुद को संभोग करते हुए देख रहे हो, फिजिकल इंटीमेसी होते देख रहे हो, सेक्स करते हुए देख रहे हो, या कुछ भी इस तरीके की जरा भी मतलब कुछ भी ऐसे सपने आ रहे हैं ना आपको, तो ये अच्छा एक बहुत बड़ा अलार्म है आपके लिए। आप एक्टिवेट हो जाओ, आप एक्टिव हो जाओ उस चीज़ को लेकर, सचेत हो जाओ कि भाई कहीं ना कहीं ये आपका जो प्रेजेंट लाइफ में लव है वो खराब हो सकता है। और अगर आप इस तरीके की चीज़ें अपनी लाइफ में देख रहे हो सपनों के माध्यम से, तो प्लीज़ आप उसको सुधारने की कोशिश करें और अपनी जो एक आकर्षण का जोन है या आकर्षण शक्ति है दूसरे पराए स्त्री या मर्द की तरफ, वो झुकाव आपको कंट्रोल करना चाहिए। ऐसा ना हो कि आपकी जो प्रेजेंट लव लाइफ है उसमें डिसबैलेंसेस आने शुरू हो जाए। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए प्लीज़, और ज़रूरतमंद लोगों के साथ शेयर करना ना भूलें। कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें, दरबार से बने रहें। सभी भक्तों को जय माता दी, जय माँ डाट काली।